सावन मास की कथा महादेर जी की पत्मी जसन माता ने अपने पिता डक्ष के यद कुंद में अपना श्रवीद के अकलव दिया तो अगली जन में उन्होंने परवतराज हिमाले की पत्मी मेनाटी गर्ब से जलम लिया वहाँ वे परवती के नाम से जानी गई परवती की इच्छा थी के पती रूप में उन्हें वे ही महादेव प्लाप्त हों जो पूर्व जर्म में उनके पती थी इसके लिए उन्होंने गूर तब भी किया पर महादेव जी पसंद नहीं हुए और उन्हें सफलता नहीं मिली पार्वती इतने पर भे निराश नहीं हुई उन्होंने अनाधिकाल से क्रिपा करने वाले गरेश जी का ध्यान किया गरेश जी प्रशन होकर पार्वती जी के पास आये और जब उन्हें पार्वती जी के च्छा का पपा चला तो उनुने पार्वती जी से गरेश चौत का वरत एवं पूचन करमे का परामार्ष दिया परामर्ष देकर गरेश जी चले गए गरेश जी के परामर्ष के अमसार पार्वती जी ने गरेश चौत का वरत एवं पूचन किया फलसरूप उन्हें भोले भंडाली शिवजी पती रूप में प्राप्त हो गए दहमराज युदिष्टन ने भी अपना खुया राज प्राप्त करमे के लिए इस वरत को किया था इस वरत को करमे से उन्हें अपना राज प्राप्त हो गया था कर दो कर दो